हलो दोस्तों कैसे है आप सब लोग को सबसे पहले यार ये चैनल सबस्क्राइब कर लें उसके बाद ताकि हम आगे भी बाते करते रहें ठीक है तो यार बहुत बार ये कमेंट आया कि AMC नाइट पावर ओयल का जो है मैं इंग्रीडियन्स बता हूं और उनके क्या-क्या फायते हैं तो उसके जो इंग्रीडियन्स है और मैं एक-एक करके गिना हूं तो आप सबके बेनिफिट्स आपके दिमाग में खूद आएंगे अगर आप अपने मतलब erectile dysfunction या कि फिर size को लेके आप इतना दिन से अगर देखना है तो हर एक इंग्रीडियन्स जो है आपको उसका समझ में आएगा कि वो सिर्फ और सिर्फ इसी के लिए बना ही है सबसे बढ़िया पहला जो है वो है मंजूफल अभी मंजूफल जो है वो सबसे जादा यूज होता है कहाँ पे muscles को tight करने के लिए tight मतलब कि आपको strength देने के लिए तो generally ये use करते थे जब करते हैं अभी भी मतलब Malaysia में आज भी ये use होता है post pregnancy उसको जो vaginal muscle होता है उसको tight करने के लिए तो ये तो मंजूफल है तो अगर आपके link में कोई problem है तो वो definitely वो उ जो है आपके muscles को strength करके उसको tight करें दूसरा है aloe vera aloe vera तो सबको पता है कि वो skin से related जितने भी आपके skin में कोई problems है या कि फिर जो आपका skin का जो roughness है उसको खतम करने के लिए होता है तो ये है उसके बाद है long long का जो तेल है वो हमेशा से use होते आ रहा है मतलब आपके normal massage मे आप उसको use करते आए होंगे long का तेल जो है वो आपको pain भी कम करने में मदद करता है आपके muscles में जो है थोड़ा सा strength देता है उनको repair करता है तो वो काम करता है long का उसके बाद शतावरी है शतावरी जो है वो बरसो से use हो रहा है erectile dysfunction को खतम करने के लिए जिनको भी erectile dysfunction का problem र जानते होंगे कि वो इसके लिए use होता है उसके बाद है कपूर भीम सेनी और अकरकरा पिस्ता ये जो चीजे हैं ये जो use होती है ये आपको जो है ये mostly to use होता है erectile dysfunction को ही solve करने के लिए लेकिन उसके साथ साथ ये आपके muscles को भी repair करने में का काम करता है उसके बाद है आपका खुराषणी अजवाइन खुराषणी अजवाइन जो है खुराषणी अजवाइन साथ है कि वो जो धातूरा सुने होंगे कई लोगो ने सुना होगा लेकिन धातूरा का क्या है एक side effect भी होता है कि वो बहुत ज़्यादा आपको मतलब वो नशाटाइट से देता है तो वो इसलिए उससे बचते हैं लोग और यूज करते हैं इसको जो है खुराशनी अजवाईन को ये इंडिया के बाहर भी यूनानी जितने भी हैं यूनानी क्लीनिक्स में भी आप चाहिए एवन यूनानी जो हकीम होंगे वो भी आपको इसके बारे में जरूर बताएंगे क्योंकि यूनानी सबवेता में ये बहुत ज़्यादा यूज होता था खुराशनी अजवाईन और ये आपको जो लिंक से रिलेटेड जितने भी प्रॉब्लम्स होते हैं यूरिन प्रॉब्लम्स हैं या के फेर एलेक्टाइल डिसफंक्शन के प्रॉब्लम हैं उन सबको सॉल्व करने के लिए जो यूनानी सबवेता में ये सबसे ज़्यादा प्रचलित हैं सबसे ज़्यादा इसका यूज करते हैं लोग खुराशनी अजवाईन का वो भी है इसमें उसके उपर है जैतून का तेल ओली वोईल ये तो आपको पता ही होगा कि ये कितना ज़्यादा प्योरेस फ़र्म होता है सबसे अच्छा होता है आपके लिए अगर आप इसको यूज करते हैं तो इवेन अपने सिर्फ लिंक के लिए नहीं आपके सारे स्किन से रिलेटेड प्रॉब्लम के लिए इवें आपकी नसों से related problems के लिए आप जैतून का तेल का यूज गाते है तिल का तेल तिल का तेल जो है वो भी इसलिए यूज होता है वो एक तो आपके जो नसे हैं उनको strength देता है तो जो तिल का तेल है जैतून का तेल है वो इसमें mix है अब तीसरा है long का तेल यह तीनों तेल जो है इन तीनों का mixture मतलब सबसे अगर आप देखेंगे तो सबसे अच्छा है अगर आपके आप अपनी नसों को strong बनाना चाहते हैं उसमें से जो blockage हटाना है या कि फिर जो उनमें जो blood flow है उसको proper circulate करना है तो इसका use कर करते हैं क्यों करते हैं क्योंकि body pain होता ही इसलिए जब नसों में proper आपका खुण नहीं बहता तो आपको वहां पे pain सुरू होता है वो सारी चीज़ें जो है नसों से सब चीज़ें हटाने के लिए और नसों को strength देने के लिए यह use होते हैं तो यह तो है इसके जो main ingredients है major ingredients और सब के sub ingredients जो है वो आपकी या तो नसों को सही करने के लिए होती है या तो आपको skin के लिए सही करने के लिए होती है या तो आपके erectile dysfunction को solve करने के लिए होती है तो hope कि मैं अभी clear हुआ हूँ कि आपको समझ में आया हो कि एक एक चीज़ जो है इस oil में जो भी है वो आपको कह नहीं न कहीं सिर्फ benefit ही देने वाला है इसमें से कोई भी ऐसा ingredient नहीं है जो नुकसान दे हो आपके लिए और आपकी नसों को या कि फिर link को कोई नुकसान पहुचाने वाला हो ऐसा कोई भी ingredient इसमें नहीं है तो धन्यवाद दोस्तों अगर अभी भी कुल डाउट है तो प्ली